इस वीडियो में मैं देखने वाला हूँ इंडिया वर्सेस इंग्लैंड का जो मैच हुआ था उसके ऊपर सीबी अरसलान की वीडियो आई है, वो देखेंगे। सब लोग यही सोच रहे थे कि इंडिया पाकिस्तान का फाइनल होगा, वो देखेंगे, मतलब एक मौका था, मौका इंडिया वर्सेस पाकिस्तान वो वाला नहीं कि एक दूसरे को चढ़ा रहे हो, लेकिन एक मौका था कि इंडिया वर्सेस पाकिस्तान अगेन हम देखें, फाइनल में देखें। लेकिन नहीं, पाकिस्तान तो पहुंच गया, लेकिन इंडिया इंग्लैंड से हारने के बाद हार गया। देखते हैं, बाकी बात हम बाद में करेंगे। Let's start it now.
लो भाई, सेकंड सेमीफाइनल हो चुका है और मैं आप लोगों को बता दूं कि इंडिया इस टूर्नामेंट से बाहर हो चुका है। बहुत बड़ी बड़ी बातें थी इंडिया की और मैं आपको सबसे पहले एक मैसेज दूं अपनी सीबीआई आर्मी को कि देखो भाई, जो नीचे गिरा हुआ होता है ना उसको तब नहीं मारते। I know कि हमारे बहुत ही मजाक उड़ाए गए हैं पिछले 2-3 हफ्ते के अंदर, जो है हर तरह से हमें जलील किया गया है, लेकिन आप लोग इस की कोई हरकतें ना करें। वैसे भी I know कि बहुत से ऐसे इंडियन हैं जो इस तरह सोचते नहीं हैं और स्पेशली हमारी जो कम्युनिटी जो यहाँ पर बैठी हुई होती है वो बिल्कुल भी इस किस्म के लोग नहीं हैं। वो मुझे पूरी यकीन है कि भाई पाकिस्तान को ही सपोर्ट कर रहे होंगे, लेकिन बहुत से ऐसे लोग थे जो कि साउथ अफ्रीका से हारने के बाद भी जो है सेलिब्रेट कर रहे थे कि पाकिस्तान आउट हो चुका है। लेकिन कोई नहीं, इस किस्म के टॉक्सिक लोग हर जगह के ऊपर होते हैं, इसका ये मतलब नहीं कि हम भी उनके लेवल के ऊपर चले जाएं। लेकिन जो भी हो, बहुत ही वन साइडेड किस्म का मैच हुआ है और इंग्लैंड ने सब उम्मीदों के ऊपर पानी फेर दिया।
One sided कर दिया यार।
मैं खुद ये चाहता था कि इंडिया और पाकिस्तान का फाइनल हो क्योंकि उसके अंदर जो स्पाइस आता है, लेकिन हम कब से कह रहे थे कि अरे 92 रिपीट हो रहा है, 92 रिपीट हो रहा है, अब पूरा हो भी जाए क्योंकि अब तो बिल्कुल एंड के ऊपर पहुंच गए। लेकिन ये लोग कह रहे थे कि 2011 रिपीट हो रहा है, तो नहीं भैया, आप लोगों को 3-4 टांके मिल रहे होंगे, हमारे में हमें कोई 14-15 टांके मिल चुके थे। शुरू से सारे का सारा इंडिया ये कह रहा था कि हमने न्यूजीलैंड के साथ नहीं खेलना, हमने न्यूजीलैंड के साथ नहीं खेलना, उसकी ये लोग तैयारी करते रहे। जो इंग्लैंड है वो आउट ऑफ सिलेबस आ गया था और हम लोग भी यही कह रहे थे, मैं इनफैक्ट यही कह रहा था तुम लोगों से कि भाई इसको हमें नॉकआउट में ना देना, इसको खुद ही जो है डील करो।
सच में आउट ऑफ सिलेबस था।
बट अब ये हो गया कि वो मैं फाइनल में मिल चुके हैं, तो फाइनल बेसिकली नॉकआउट नहीं है क्योंकि फाइनल के बाद टूर्नामेंट ही खत्म हो जाता है। नॉकआउट वो होता है जब टूर्नामेंट चल रहा होता है और बीच में आप निकल जाते हैं।
हाँ, the last match.
तो मेरे ख्याल में हमारा पर्पस तो पूरा हो चुका है कि हमें ये नॉकआउट में नहीं मिलेंगे। मुझे पता था कि किस किस्म की टीम है। खैर, पाकिस्तान और इंडिया का फाइनल इसलिए नहीं हो सकता क्योंकि जो फाइनल है उसके ऊपर बारिश की प्रेडिक्शन है और अगर अगले दिन जो रिजर्व डे है, शुक्र है कि उन्होंने रिजर्व डे रख लिया। वैसे तो बहुत ही कोई I don't know, इनके पास पैसों की कमी होती है इसलिए जो फौरन फौरन भगा भी रहे हैं। आपने नोट किया होगा कितना छोटा टूर्नामेंट है ये, मेरे ख्याल में कोई 10 एक दिन में खत्म हो गया। इससे ज़्यादा बड़ी लीग्स के मैचेस होते हैं, लेकिन जैसे ही पूल मैचेस खत्म हुए, अब आप ये देखें कि हम तो फिर भी अभी तक पहुंचे हुए हैं, तो हमारा तो अभी भी टूर्नामेंट चल रहा है। अदरवाइज आधे से ज़्यादा जो है वो दुनिया का सफर खत्म हो चुका था कुछ 10 एक दिन के ही पूल मैचेस के अंदर।
हाँ, बहुत सारे लोग बाहर।
ये हमारा वर्ल्ड कप का स्केड्यूल था जो उन्होंने बनाया था। जो शुरू में क्वालिफायर्स बनाए हुए थे वो इतने लंबे खींच के बनाए हुए थे, उसकी कोई तुक नहीं बन रही थी, उसके अंदर जो है वो खोल खोल के कर लेते। एक दिन के अंदर 3-3 मैचेस भी उन्होंने रखे हुए थे जो कि आराम से 1.5 से 2 दिन के ऊपर हो सकते थे। लेकिन खैर इन लोगों को ज्यादा पता होगा, पता नहीं किसी से पैसे जो है बचाने की कोशिश कर रहे थे, लेकिन जो भी हो इन्होंने एक रिजर्व डे रखा हुआ था फाइनल के लिए और अगर तो रिजर्व डे के ऊपर भी बारिश हो जाती तो फिर ये ट्रॉफी हो जाती शेयर। तो इनको पता था कि यार ट्रॉफी तो अगर पाकिस्तान और इंडिया के बीच में शेयर कर दी जाए तो इन्होंने तो उसको भी तोड़ के जो है दो टुकड़े कर देना है, तो पाकिस्तान और इंडिया का तो फाइनल हो नहीं सकता।
<laughs>
खैर अभी शर्मा और जितने भी इनके प्लेयर्स वगैरह हैं वो थोड़ा सा रेस्ट कर लेंगे और वो दोबारा फिट हो जाएंगे आईपीएल के लिए। जितने भी मैच होंगे उसके अंदर किसी को कमर में दर्द हो रही होगी, किसी के सर में दर्द शुरू हो रही होगी और आईपीएल के जो फुल तैयार होकर आ जाएंगे। मैं तो पहले भी कहा था कि आईपीएल का नाम ही वर्ल्ड कप रख लो, क्योंकि शर्मा ने पिछले भी ये कह दिया था कि जो बायलैटरल सीरीज होती है ना, जो एक एक कंट्री की हो रही होती है, वो हम खेल लेते हैं, ये जो जिसमें ज़्यादा कंट्रीज आती है हमें उसका मज़ा नहीं आता, हमें पता नहीं होता कि कौन सा ऑपोजिशन अब आ रहा है और ये हो रहा है वो हो रहा है, तुम सही तरीके से प्लान नहीं कर सकते। तो यार इसी तरह किया करो, बायलैटरल सीरीज ही कर लिया करो, उसके अंदर जो भी जीत जाए ना उसको बस वर्ल्ड चैंपियन कह दिया करो। किसी ने क्या पूछना है यार, अपने टूर्नामेंट बनाओ, अपनी नाम रखो और जीते जाओ। मैंने मेरे ख्याल में पिछली वीडियो के अंदर भी कुछ ये बात की थी कि इंडिया ने कोई इतना खास क्रिकेट खेला नहीं है, हमारे साथ भी वो जिस तरह एक एक बॉल के ऊपर आखिर में आके जीते हैं। दूसरी बात ये कि बांग्लादेश से भी इसी तरह जीते थे, साउथ अफ्रीका से वो हार गए थे, जो बाकी छोटी टीम्स थी उनसे वो कॉम्प्रिहेंसिवली जीते। और आज जब उनको इस किस्म की टीम मिली तो आप लोगों ने देख लिया कितना वन साइडेड अफेयर हुआ है। टू बी वेरी ऑनेस्ट, मैं इसलिए भी चाह रहा था कि इंडिया सामने आ जाए क्योंकि इंग्लैंड जैसी टीम जो है ना वो जितनी क्लिनिकल खेल रही थी अभी तक उन्होंने दिखाई नहीं।
ज़ीरो बहुत ज़्यादा बुरा लग रहा है मुझे ये।
हमने अभी पिछले दिनों सीरीज की उनकी बी टीम के साथ की है, जिस तरह का वो माइंडसेट के साथ खेल रही है T20, शायद कोई और टीम खेल रही हो। इंडिया की सारी परफॉर्मेंसेज जो है वो कारपेट के नीचे जाती नहीं क्योंकि सूर्या कुमार यादव ने आके इस किस्म की इनिंग्स खेलनी शुरू कर दी थी जिसके अंदर एंड के ऊपर सब कुछ छुप जाता था।
ये बात तो है। अब लोग बोल रहे हैं
जिस तरह के पावर प्ले और जिस तरह के पहले 10-12 ओवर्स इंडिया खेल रहा था वो हमसे भी ज्यादा बुरे थे।
कि रिटायरमेंट होना चाहिए अब सीनियर्स का।
हमारे आउट हो रहे थे, इनके आउट ना हो के भी जो है वो चल रहे थे। कोहली सर के लिए अभी भी कोई बुरी बात नहीं करेगा, उन्होंने पाकिस्तान वाला जो मैच था उसके अंदर बहुत अच्छी परफॉर्मेंस दी थी, लेकिन उसके बाद जितनी भी उसने इनिंग्स खेली है वो सब ODI की इनिंग्स खेली। अभी हमारे जितने भी जो क्रिकेट के लेजेंड्स हैं वो इस वक्त भी कोहली सर ने स्ट्राइक रेट की ये उसके बारे में कोई बात नहीं कर रहा, सब उनकी बड़ी तारीफें करें, लेकिन निहायत ही बकवास इनिंग्स थी। इस मैच के अंदर सबसे बकवास इनिंग्स कोहली और शर्मा की थी। I know कि इस बात के ऊपर बहुत से इंडियंस जो है मेरे से बहुत ज़्यादा नाराज हो जाएंगे, लेकिन भाई ये सच्ची बात है। आप लोग होंगे जो मर्जी होंगे वो लेजेंड्स होंगे, लेकिन निहायत ही घटिया किस्म की इनिंग्स थी। पिच जिस किस्म की थी और जिस रन रेट के ऊपर ये लोग चल रहे थे, मैं देख के भी कह रहा था कि भाई ये तो 160-70 कोई स्कोर ही नहीं है इस पिच के ऊपर, क्योंकि बॉलर्स के लिए कुछ था ही नहीं।
बॉल, हाँ बॉल थोड़ा ज़्यादा।
ये तो एंड में पांड्या मेरा पांडु दोस्त जो है उसने आके चक्के वक्के मारे और पता नहीं कितनी स्पीड से उसने रन बनाए।
पांडु ने काम किया भाई वो तो, वरना पता नहीं 130 पे ही रुक जाते।
आखिरी 3 ओवर्स के अंदर उसने बचा लिया, अदरवाइज बिल्कुल ही फेस सेविंग नहीं थी। इन्होंने 11 ओवर्स के अंदर ये चेस कर लेना था जो उन्होंने टारगेट देना था। इससे पहले भी जितने मैचेस होते रहे उसके अंदर इसी तरह की इनिंग्स चल रही होती थी, वो सूर्या कुमार आके जो है वो ऐसी इनिंग्स खेल लेता था जिस तरह से सब कुछ छुप जाता था। आज जब वो जल्दी आउट हो गया तो पीछे से पांड्या के ऊपर सारी बात आ गई थी, उसने भी एग्जीक्यूट कर लिया, लेकिन फिर भी it wasn't good enough. खैर हमारे लिए अच्छा ही है कि इंग्लैंड आगे आ रहा है। I know कि वो ज्यादा डिफिकल्ट ओपोनेंट होगा, लेकिन हमारी जो टीम होती है ना वो ज्यादातर जो प्रेशर है उसके अंदर रह जाती है। इंडिया के साथ खेलते हुए ये मेरी एक बात जो है नोट कर लें, जैसी मर्जी पिच की कंडीशन हो, अगर इसके साथ के ग्राउंड के अंदर आप खेल रहे हो जिधर 80-90 हजार ऑडियंस बैठा हुआ हो, तो कभी भी इंडिया से खेलते हुए स्पेशली पाकिस्तानी पहले बैटिंग ना करना भाई। जो मर्जी लोग कह रहे हो, जो मर्जी पिच कह रही हो, लेकिन पहले बैटिंग ना करना, क्योंकि वो जो क्राउड का जो शोर होता है ना, जो इतने 80,000 लोग इस तरह गोल गुंबद में बैठ के जो शोर मचा रहे होते हैं, उसके अंदर आप कम से कम आधा घंटा या 40 मिनट के बाद ही जाके थोड़े से यूज्ड टू हो जाते हैं। शुरू के जो 5 से 6 ओवर्स होते हैं ना उसके अंदर पाकिस्तानी बैट्समैन और बैट्समैन वैसे भी जो काम होता है वो बहुत ज्यादा नर्वी किस्म का काम होता है, उसके लिए बहुत मुश्किल हो जाता है इतने शोर को अब्जॉर्ब करना और प्रेशर को अब्जॉर्ब करना।
यूज टू होते हो, हाँ ये बात तो सही बोली
सो बेहतर यही है कि आप लोग हमेशा चेस किया करें, जो कि आज इंग्लैंड ने भी किया है। टॉस जीते और उसके बाद इनको कह दिया कि तुम लोग करो, हम जरा यूज टू हो जाए माहौल के, और उसके बाद फिर हम आएंगे चेस करने के लिए। आज वही हो रहा था। पांड्या इस वीडियो के अंदर आप देख भी सकते हैं कि पूरे क्राउड को कह रहा था कि शोर मचाओ और शोर मचाओ, तालियां पीटो, क्योंकि ये इनका हमेशा से 12th man रहा है।
पांड्या ने, हाँ
और यही सब कुछ माहौल था पहले मैच के अंदर भी, यही प्रेशर होना था फाइनल के अंदर भी।
इसी तरह 90% क्राउड इंडियंस का होना था और वो 90,000 लोग बैठे होने थे, तो कम से कम उनसे हमारा छुटकारा हो चुका है। दूसरी बात यह है कि ऑस्ट्रेलिया वालों को इंग्लैंड से सख्त तकलीफ है, तो अभी वो जो ऑस्ट्रेलियंस आएंगे फाइनल देखने के लिए वो भी कम से कम पाकिस्तान को ही सपोर्ट कर रहे होंगे, क्योंकि 92 के वर्ल्ड कप के अंदर यही हुआ।
हाँ।
तो ये हमें एक थोड़ी सी एज हो गई है जो कि हमेशा हमारे खिलाफ यूज होती है बड़े मैचेस के अंदर। खैर बिटकॉइन क्या क्रैश हो रहा होगा, जो फाइनल की टिकट की प्राइसेस हैं वो क्रैश हो रही है इस वक्त, क्योंकि इंडियन सब जो है वो बेचने के ऊपर आए हैं कि यार दफा करो, हमने ये पता नहीं फाइनल का टिकट क्यों ले लिया। खैर स्पेशल शाउट आउट इन लोगों के लिए मैं देना चाहूंगा जो मेरे दोस्त जो है साउथ अफ्रीका की विन के ऊपर इस किस्म की सेलिब्रेशंस कर रहे थे।
अच्छा। अरे <laughs> वर्ल्ड कप से बाहर कर दिया है। अच्छा, पाकिस्तान को।
मेरे दोस्तों तुम लोग ऐसा करो कि तुम लोग अभी भी ना दोबारा ये वीडियो लगा के इसी तरह हंसते रहो और इसी तरह सेलिब्रेट करते रहो। बल्कि ये नहीं, आपको अगर इंडिया के हारने के ऊपर इतनी खुशी होती है तो आप अभी वाला जो मैच है ना सेमीफाइनल वाला उसकी वीडियो लगा दें और इसी तरह सेलिब्रेट करते हैं। खैर अगर आप लोगों ने देखा होगा, जो कि मैं अक्सर अपनी वीडियोस के अंदर कहता रहता हूँ कि जब ऐसे मैचेस हो रहे होते हैं ना तो आप सिर्फ उस मैच के लिए नहीं खेल रहे होते, आप अगली जो टीम होती है ना जो रेडी बैठी होती है आपके साथ खेलने के लिए, उसके लिए भी एक मैसेज दे रहे होते हैं। और इंग्लैंड ने वही मैसेज दिया है इस इनिंग्स के अंदर, जब वो पहले पावर प्ले के अंदर जीत चुके थे, कोई उनके बाद रन अ बॉल के ऊपर बात आ गई थी कि सिर्फ 6 रन पर ओवर ही उन्होंने बनाना था, फिर भी वो छक्के चौके मार रहे थे, रिस्क ले रहे थे, सिर्फ और सिर्फ इसलिए कि पाकिस्तान जो वेट कर रहा है, जो हमें देख रहा है, उनको मैसेज चला जाए।
बस ऐसे ही था।
ये होता है चैंपियन माइंडसेट जो कि हमारी टीम्स के अंदर मिसिंग होता है और इसी चीज के ऊपर मैं रोता रहता हूँ कि यार मैसेज भी देना होता है।
ये यार बहुत तगड़ा गेम खेले हैं, हैट्स ऑफ।
लेकिन मैं एक चीज ये भी बता दूं कि इंग्लैंड वालों को ये समझ नहीं आ रही है कि वो पाकिस्तान को मैसेज देने की कोशिश कर रहे हैं, पाकिस्तानियों को तो खुद नहीं पता कि हम कौन है। मैंने इससे पहले ही बताया था कि हमारी मल्टीपल पर्सनैलिटी वाली टीम है, हमें तो ये भी नहीं पता कि उस दिन ग्राउंड के अंदर कौन सी टीम आएगी, तो इंग्लैंड वालों को क्या पता कि किसको मैसेज दे रहे हैं।
सही बात है, ये
आज जिसको मैसेज दे रहे हैं अगले दिन कोई और बंदा आया होगा। ये सब चीजें ना नॉर्मल किस्म के लोगों के ऊपर चलाया करो भाई, हम मलंग टाइप लोग हैं, हमें कुछ पता नहीं, हमें कोई खैर खबर ही नहीं है कि क्या चल रहा है क्या नहीं चल रहा, मस्त है। खैर कोई जबरदस्त किस्म की इनिंग्स खेली हेल्स और बटलर ने यार, को मार मार के छक्के, एक ने छक्कों के लोड किया हुआ था, छक्के मार रहा था, दूसरा चौके पे चौके मार रहा था।
होगा तो देखा जाएगा।
वैसे अच्छा ही हुआ कि नीचे वाली किसी भी की जो है वो बैटिंग नहीं था कि उनकी थोड़ी सी मैच प्रैक्टिस नहीं हुई, सीधा सीधा फाइनल में आएंगे।
चौके मार रहा था। हाँ,
इनको हमने जल्दी आउट करना, हमारा शाहीन तो वैसे भी इनको आउट कर लेगा ना पहले पहले ओवर्स में। खैर पूरे जो हमारे इंडिया के दोस्त है वो पूरे के पूरे टूर्नामेंट के अंदर बाबर आजम का मजाक उड़ाने में बिजी रहे हैं कि जी बाबर आजम की फॉर्म ये है, बाबर आजम ने इसको सेंचुरी मार दी, उसको सेंचुरी मार दी, जिम्बाब्वे के ऊपर सेंचुरी मार दी। अगर जिम्बाब्वे के ऊपर सेंचुरी मारता है वो तो आप लोग ये भी चेक कर लेंगे सचिन ने कितनी ज्यादा सेंचुरीज मारी हुई जिम्बाब्वे के ऊपर, आप उसको भी जिम्बुलकर बोला करें। फिर खैर फिक्र इन सबको जो है बाबर आजम के लिए थ्रू आउट the tournament उसको ही ट्रोल करते रहे, उसके बारे में बातें करते रहे। बस अगर किसी की फिक्र नहीं रही तो वो अपने कप्तान की थी जो कि शर्मा साहब हैं, उनकी इससे भी ज्यादा बुरी फॉर्म चल रही थी। एक दफा उन्होंने रन बनाए थे, वो भी ऐसे स्ट्रगल करते हुए छोटी सी टीम के ऊपर रन बनाए थे कि वो उनको खुद भी पता है कि किस की इनिंग्स थी। उन्होंने इनफैक्ट खुद ही अपनी पोस्ट मैच के अंदर कह दिया था कि निहायत ही घटिया इनिंग्स है भाई, 50 मैंने मार दी लेकिन बहुत ही घटिया 50 थी। उस मैच में भी आके सूर्या ने ही बचाया था एंडमैन को। औसान खताओं हुए में बिल्कुल बुरी हालत के अंदर है। पहले मैच के अंदर ही जो है ना जिसकी जितनी भी गैस थी ना वो निकल गई थी, इतना से जोर लगाया था पाकिस्तान से जीतने के बाद जो है, और उसकी फिक्र किसी को भी नहीं है क्योंकि फिक्र तो बाबर आजम की है सबको।
सूर्या ने 3-4 इनिंग्स में बचाया,
दूसरा केएल राहुल साहब, जैसा कि मैंने पहले ही बताया कि हमेशा छोटी टीम के ऊपर बड़ा स्कोर करने में माहिर होते हैं, तो उन्होंने वही किया। मतलब जाहिर बात है यार, इनके रोल रख लो ना कि जब भी छोटी टीम आए उसके अंदर उसको दे दिया करो टीम के अंदर, अदरवाइज किसी और को रख लें। खैर हर जगह पे जो है वो टॉक्सिक किस्म के फैंस होते हैं, अगर उधर होते हैं, पाकिस्तान के अंदर भी होते हैं, पाकिस्तान उधर, बल्कि ये जो है ये बुमराह की वाइफ है मेरा ख्याल में, गर्लफ्रेंड है, मुझे नहीं पता।
बहुत ज़्यादा।
इनके बारे में किसी ने ये comment किया हुआ था कि मैम आप इतनी खूबसूरत तो है नहीं, तो आपने बुमराह को कैसे पटा लिया। तो इसके ऊपर मैम ने जो उनको जवाब दिया वो कुछ इस तरह है कि खुद जो तुम्हारी शक्ल चप्पल की तरह है उसके बारे में क्या ख्याल है। मतलब यार जबरदस्त, बहुत ही कोई जबरदस्त यार, मतलब ऐसे कोई घटिया किस्म के फैंस है, सिर्फ इधर नहीं होते उधर भी होते हैं, हर जगह उसी तरह फैले हुए।
चप्पल जैसी शक्ल लेकर घूम रहे हो।
फिर आज के जो मैच था उसके अंदर वुड भी नहीं था, जो मेरा ख्याल में कोई 160 के ऊपर स्पीडों में बॉलिंग करा रहा था, हम तो उसी से डर रहे थे। दूसरा वो मलान भी नहीं था। तो मैं ये रिक्वेस्ट करूंगा कि अब तुम लोग अगर इंजरी होगी ना तो ये कोई बात नहीं है, अभी फाइनल के अंदर भी इंजरी बैठे रहना, ये अभी वहां पे जो है मुंह उठा के आ जाएंगे, ये थोड़ी कोई बात होगी। वो आज जॉर्डन जो है बेचारा इतना कुट खाता रहा है, उसने इसलिए कुट खाई थी कि फाइनल में उसको बाहर बिठा दो यार, उसका हक बनता है, अगर आज उसने छक्के खाए हैं तो कम से कम फाइनल वो ही खेले यार। तुम लोग मुझे बिल्कुल भी नहीं बताते हो, सिर्फ एक बंदे ने मुझे ये भेजा है ये एक वाला क्लिप जो है मेरे INSTAGRAM अकाउंट के ऊपर, और इसके ऊपर मैंने कहा भी था कि भाई इसका स्क्रीनशॉट लेके इसको रख लो। ये वो प्रेडिक्शन है जो कि वर्ल्ड कप शुरू होने से पहले की मैंने की हुई थी, और चेक करो जरा ये कितनी सही साबित हुई है। शाह अफरीदी भी आएंगे, नसीम शाह भी आएंगे, उसके बाद हारिस रऊफ होगा, उसके बाद शेडी होगा, नवाज होगा। मैं कहता हूँ भाई बात सुनो, बीच में इफ्ती भी दो चार जो ओवर फेंकेगा, टीम बुरी नहीं है भाई। ये थोड़ा सा एक कोई बंदा है मेरा ख्याल में जो मिडिल ऑर्डर में आएगा, टीम बुरी नहीं है। हमने जो है बिल्कुल इनको गालियां दे दे के ये जो है ना कुछ ये जो एशिया कप के अंदर एक दो मैच था एंड में हार गए, उसकी वजह से हम शुरू हो गए और ऐसे शुरू हुए हैं कि बस इनके जो है वो गालियां देने में बिजी हुए हैं। मुझे तो लग रहा है कि कोई वर्ल्ड कप शर्ल्ड कप के भी कम से कम फाइनल खेलने के और जीतने के भी चांसेस है। हर एक एक्सपर्ट ये कह रहा है कि यार सेकंड राउंड में नहीं जाएंगे, यार मैं कहता हूँ कि जाएंगे, बिल्कुल जाएंगे। सेकंड राउंड में क्या हम पूरा डोमिनेट करके आएंगे और कोई नहीं तो फाइनल इशारा खेल के आ जाएंगे। तुम लोग ना इस वीडियो की स्क्रीनशॉट ले लो। यार हर वक्त वीडियोस देख रहे हो तो यार मुझे INSTAGRAM के ऊपर भेज करो, मैं तो भूल जाता हूँ इतने मजे की चीज निकली तो कहता कैसे जो है वो पूरी हो गई ये वाली प्रेडिक्शन जो है, और कितना मजा आ रहा है।
ओ
अभी हम जो है फाइनल के अंदर आ चुके हैं, लेकिन मैं अपना जो INSTAGRAM का हैंडल है ना वो नीचे दे रहा हूँ यार, नीचे मैंने लिंक भी जो है वो दिया हुआ है डिस्क्रिप्शन के अंदर, उधर मुझे फॉलो कर दो, वहाँ मुझे DM कर दिया करो अगर कोई भी चीज होती है, कोई मैसेज वगैरह होता है तो। खैर मैंने पिछली वीडियो के अंदर ही बता दिया था कि जो डिविली है ना इसको पकड़ लेना अगर इंडिया जो है रह जाएगा, क्योंकि इसकी सारी प्रेडिक्शन जो है ना वो गलत ही होती है। भाई डिविली ये मैंने हाथ जोड़े हुए हैं, तू भाई हमें ना सपोर्ट कर लेना किसी तरह फाइनल। खुद ये रजिस्टर्ड पनौती है, साउथ अफ्रीकन टीम जो होती है खुद अपनी टीम को कभी तूने कुछ जिताया नहीं है, तू जो है हमारे बारे में जो है कोई भी किसी किस्म की प्रेडिक्शंस ना कर भाई।
<laughs> जिसको सपोर्ट किया उसका बेड़ा गर्क।
खैर बहुत से लोग मेरे से पूछ रहे हैं कि यार वो मेरा मीम रिव्यू किधर गया, मीम रिव्यू किधर गया, वो मैं इतना किया करता था और I know कि वो मैंने वापस लेके आना है। मैंने बहुत से मीम्स जो हैं वो सेव भी किए हैं, तुम लोग भी बहुत ज़्यादा मीम्स मुझे भेजते रहते हो। इस वीडियो के अंदर ये फिर बहुत लंबी हो रही है तो मैं मोस्ट प्रोबेबली नेक्स्ट वीडियो के अंदर वो फीचर करना दोबारा से शुरू कर दूंगा। लेकिन कुछ गंदे थंबनेल्स जो थर्ड क्लास थंबनेल्स की भी हम बात कर रहे थे वो भी इतने ज़्यादा मुझे आए हुए हैं, तो वो भी मैंने बड़े ऐसे फीचर नहीं किए, तो ये कुछ नजर ना उनके ऊपर भी डाल लेते हैं। जिम्बाब्वे से शिकस्त, दिल बर्दाश्ता शादाब खान की अस्पताल में मौत, Pakistan team पर ऑस्ट्रेलिया में क्यामत टूट पड़ी, शादाब खान की मौत।
ओह my God, Shadab Khan
रमीज राजा ने पाकिस्तानी टीम को जेल में बंद कर दिया। रमीज राजा का बाबर आजम को उल्टा लटकाने का फैसला, इनकी ऐसी की तैसी फेर दूंगा। न्यूजीलैंड के खिलाफ बाबर आजम और फखर जमान की तूफानी बैटिंग, सेंचुरी मार दी। अच्छा इसकी जो तस्वीर है उसके अंदर बाबर आजम है भी नहीं, है शान मसूद है जिसने 80 रन बनाए हुए 19 बॉल्स के ऊपर, और रिजवान ने भी 36 बॉलों के ऊपर 112 रन बना दिए।
कुछ भी बनाते हैं यार। 19 में 80 रन,
फिर भी पाकिस्तान को जो है वो 24 रन चाहिए 6 बॉलों के ऊपर। यार पता नहीं जालमो न्यूजीलैंड वालों इतना स्कोर कौन करता है यार। रिजवान नमाज तोड़कर नमाजियों के आगे खड़े हो गए, वजह जानकर आप खुश हो जाए। यार वैसे वजह जान के मैं वाकई बहुत ज्यादा खुश हो गया हूँ, लेकिन पता क्या ये जो नीचे सब्सक्राइब का बटन है ना उसको भी थोड़ा छू लें।
ज़ीरो जो है ना सबसे ज़्यादा खटक रहा है मुझे, वो नज़र आ रहा है ना। एक विकेट भी होता वहाँ पर तो थोड़ी सी दिल को तसल्ली होती कि यार एक विकेट तो लिया था।
लेकिन उन्होंने ऐसे तोड़ाई मचाई है भाई, ओ my God. Power play का पूरा पूरा फ़ायदा उठाया है, जहां इंडिया 35-40 30-35 के आसपास हार के बाद सच में यार ऐसा लग रहा है यार क्या कर रहे हो तुम लोग, टीम में कर क्या रहे हो यार, एक विकेट नहीं निकला, कुछ करते जो जोश दिखा रहे थे, यस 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 यस, मतलब बैटिंग साइड में जो था बैटिंग के टाइम पर वो तो जोश दिखा रहे थे। पांड्या मार रहा था रन, बहुत बहुत उसको मतलब thanks बोलना चाहिए पूरी टीम को, सबको बोलना चाहिए कि उसने स्कोर थोड़ा सा आगे लेकर गया, वो 50-50 मार के, वरना 100 125 के आसपास रुक रहा था स्कोर। हाँ ये कह सकते हैं कि अब जो है बातें हो रही हैं कि रिटायरमेंट लिया जाएगा क्या अगली वर्ल्ड कप से पहले, या फिर अभी हाल फिलहाल में सीनियर्स के बारे में सुनने में आ रहा है कि वो रिटायरमेंट्स लेंगे या फिर लेना चाहिए। तो T20 की टीम लेकर आओ यार, T20 की टीम मुझे भी नहीं लग रही यार इंडिया की, कुछ ही खिलाड़ी हैं इसमें, जैसे सूर्या कुमार है, कुछ बॉलर्स हैं जो कि T20 के लग रहे हैं, लेकिन नहीं जैसा कि होता आया है इंडिया पाकिस्तान में ये बहुत होता है कि यार मैं नहीं हटूंगा भाई, कोई दुनिया जाए इधर उधर, मुझे नहीं हटना टीम से। लेकिन अब सोचना पड़ेगा इसके बारे में, क्योंकि बहुत गंदी परफॉर्मेंस है, बहुत ज़्यादा। अब पब्लिक भी बोल रही है, बोर्ड भी बोल रहा है, सब लोग बोल रहे हैं कि यार ये क्या गेम था, ये क्या गेम था, मौका ही नहीं दिया सामने वाले ने कि तुम उसके सामने अपना परफॉर्मेंस दे पाओ। जी जान लड़ा कर खेलो, लड़ो, मतलब पब्लिक भी ये चाह रही थी, पब्लिक ऐसा चाहती है कि यार हार जाओ हार जाओ, पाकिस्तान बाहर हो जाएगा, एक्टिंग करो एक्टिंग करो। सो वो चीज़ गलत है यार, क्योंकि गेम को गेम की तरह लो, पॉलिटिक्स ना खेलो कि यार उसको बाहर कर दो उसको बाहर कर दो, कहीं ना कहीं वो कर्मा जो है ना वो आ जाता है फिर। सो इस चीज़ का ध्यान रखना चाहिए। I hope कि आप आगे से इंडियन टीम बहुत कुछ चेंजेस लाकर, बहुत नहीं तो छोटे मोटे चेंजेस लाकर अपने आप को इम्प्रूव करेगी। बाकी देखते हैं, ख़तरा तो अब पाकिस्तान के लिए भी है, जो इंडिया के साथ हुआ है, जो इंडिया के साथ हुआ है, पाकिस्तान के साथ भी बैटिंग में वो कुछ कर सकते हैं इंग्लैंड वाले, तो होशियार होना पड़ेगा पाकिस्तान को भी। कप एशिया में लाना है तो पाकिस्तान को कुछ परफॉर्मेंस देनी पड़ेगी। लेकिन हाँ ये भी सच बात है कि पाकिस्तान का कुछ पता ही नहीं है, एक दिन पहले टीम अनाउंस होगी, जिस दिन बैटिंग कर रहे होंगे उस दिन जो नंबर सेट हुए हुए होंगे उसमें से नीचे से ऊपर आ जाएगा, कोई ऊपर से नीचे चला जाएगा, कुछ भी हो सकता है भाई। बाकी गाइज आप comment सेक्शन में बताओ क्या क्या उम्मीदें हैं आपकी फाइनल से। फिलहाल इस वीडियो को हम एंड करते हैं अफसोस के साथ कि इंडिया वर्सेस पाकिस्तान का मैच नहीं होगा। बाय।